अगर आप अपना छत कराने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में आपको पांच ऐसे इंपॉर्टेंट काम बताऊंगा जो कि छत कराने से पहले यानी कि छत की ढलाई से पहले आपको वो चीज़ अपने छत में ज़रूर चेक करनी है। अगर और ये काम जो मैं यहाँ बताऊंगा ये उसमें ज़रूर चेक करके आपको पूरा करवा लेना है, उसके बाद छत की ढलाई करवानी है। अगर ये काम नहीं होता है तो इसी वजह से आपके छत में आगे चल कर क्रैक आने का चांस रहता है, छत कमज़ोर हो जाता है। अक्सर देखा जाता है कि छत से वाइब्रेशन होता है, ऊपर से आवाज़ आती है छत में, कई जगह बहुत लोगों ने मेरे सवाल भी किया था, तो इसी वजह से। तो यहाँ क्या पांच इंपॉर्टेंट काम है वो चीज़ आप ध्यान से देखिएगा। सबसे पहला जो काम होता है दोस्तों कि जब आपका shuttering लगता है ना, तो जो प्लाई बोर्ड वगैरह आप यूज करते हैं, एम एस प्लेट ये जो यूज करते हैं, जो भी आप चीज़ इस्तेमाल कर रहे हैं shuttering के लिए, तो उसमें देखना क्या है कि उसमें ज़्यादा गैप तो नहीं है, ज़्यादा जॉइंट जैसे होता है, जैसे बीम में भी देखा जाता है। जैसे आप यहाँ पे देखिए, ये जो यहाँ पे फट्टे, ये यानी लकड़ी के जो फट्टे प्लैंक्स यूज किए गए हैं, तो उसमें है क्या कि बीच बीच में बहुत सारा गैप है छत में। जैसे प्लाई बोर्ड में आप देखिएगा कि पुरानी किस्म की यहाँ प्लाई बोर्ड है तो बहुत ज़्यादा वो ख़राब है, बहुत ज़्यादा उसमें गैप है। तो पहले सबसे पहले आपको काम क्या करना है कि इस गैप को बंद करना है। चाहे आप shuttering टेप आती है उससे इसको बंद कीजिए, और अगर ज़्यादा ख़राब है, मान लीजिए एम एस प्लेट ही है उसमें छेद है ज़्यादा, या ज़्यादा जॉइंट है, या प्लाई है ज़्यादा ख़राब है, या ज़्यादा उसमें जॉइंट बन रहा है, तो या तो आप पन्नी डालिए, प्लास्टिक पॉलीथीन सीट होती है वो डालिए, लेकिन उसको प्रॉपर आपको पहले बंद करना है। अगर आप नहीं बंद कीजिएगा तो ये सबसे बड़ा नुकसान करता है हमारे छत के लिए। क्या कि जितना हम छत की ढलाई के टाइम में मसाला होता है, सीमेंट का पानी होता है, वो सब इस जॉइंट से नीचे चला जाता है, निकल जाता है। सिर्फ हमारे छत में बजरी और रोड़ी होती है वो बच जाती है, जिससे हमारा छत कमज़ोर हो जाता है, उसमें हनी कम आने का चांस रहता है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है जो कि अक्सर लोग ध्यान नहीं देते हैं कि जो पिलर होता है, जो कॉलम होता है, वो कॉलम क्या है कि जितना हमारा लैपिंग के लिए टुकड़ा अब इसमें जैसे आप देखना ही ये उठा हुआ है तीन फीट पे, कहीं साढ़े तीन है, कहीं ढाई है, और उससे कहीं कहीं छोटे भी हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि जब आपका रड बन जाए, यानी shuttering पूरी होने के बाद जब हम उसमें छत में अपना स्टील बांधते हैं, सरिया बांधते हैं, तो उसी टाइम उस सभी जो आपने जितना पिलर में सरिया छोड़ रखा है सबको चेक करना है कि वो कितना बड़ा है। कम से कम आपका तीन फीट से बड़ा होना चाहिए, जितना भी स्टील हो, एक तीन फीट का रखे, अगला चार फीट का रखे, अगर चार स्टील है तो एक दो तीन का रखे और दो पीस जो है चार फीट का रखें। ऐसे करके आपको अल्टरनेट रखना है। तो आप अगर छोटा है तो उसी टाइम आप एक सरिया का टुकड़ा काटे, बारह एम एम, सोलह एम एम, जितने मोटा आपका स्टील यूज हो रहा है पिलर में उतना लें, चार फीट पाँच फीट का टुकड़ा, और उसी टाइम ढलाई से पहले आप उसको फंसा दें। तब जाके वो जो पीस होगा पिलर का, जो सरिया होगा वो ऊपर आपका एकदम फिक्स रहेगा। तो आप उसके ऊपर से लैपिंग करके उसमें सरिया जोड़ के ऊपर अपने ऊपर के फ्लोर के लिए फिर से पिलर को बना सकते हैं। तो अक्सर देखा जाता है, जैसे यहाँ देखिए सब कहीं पे छः इंच का, कहीं पे एक फीट का, कहीं पे छोटे छोटे स्टील छोड़ देते हैं। अब या तो इसमें वेल्डिंग किया जाता है या फिर छत को काटा जाता है या फिर ड्रिल किया जाता है। तो ये तीनों ऑप्शन यहाँ पे बहुत ही बेकार है। सिर्फ आपके पास एक ही ऑप्शन बचता है कपलिंग का, जो कि कपलिंग सभी जगह अवेलेबल नहीं होता है, तो अक्सर बिल्डिंग वहाँ कमज़ोर हो जाती है, फेलियर का चांस रहता है। इसलिए आपको ढलाई से पहले ये चीज़ ज़रूर चेक करनी है कि आपका पिलर का जो स्टील है वो कम से कम तीन से चार फीट बड़ा होना चाहिए। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ ये चेक करनी होती है कि जो हम स्टील बांध रहे हैं छत में, जो भी एकदम सही से बंधा है कि नहीं, जो क्रैंक बार हम दिए हैं बिल्कुल अपने पोजीशन पे है कि नहीं, क्रैंक बार ऐसा तो नहीं है कि मुड़ गया है। तो क्रैंक बार एकदम सही 45 डिग्री पे एकदम सीधा होना चाहिए। जो बीम में स्टील दिया गया है, बीम में क्या वही स्टील यूज किया गया है जो हमारे डिज़ाइन में दिया गया था। जैसे कि किसी बीम में मान लीजिए तीन स्टील बारह का और तीन स्टील सोलह का होना चाहिए बॉटम में और टॉप में, तो क्या उतना ही स्टील है, स्टील कम दिया गया है, छत में जो बांधना था हमें सरिया क्या वो सही है। तो अगर कुछ कम हो रहा है, सब कुछ चेक करने के बाद फिर आप उस बीम को सही से बांध दिए। आपका जो सरिया है यानी कि दस एम एम का जो स्टील आप यूज कर रहे हैं छत में, वो सही से हर जगह बंधा हुआ है कि नहीं, उसके नीचे चेयर बार लगा हुआ है कि नहीं, फिर आपका जो जाल बंध रहा है, जो क्रैंक बार है, क्रैंक बार सभी जगह टूटा हुआ है कि नहीं, मतलब सब कुछ आपको चेक करना है ढलाई से पहले। और भी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, जैसे कि बिजली का जो काम होता है, इलेक्ट्रिक का पाइप डालना, फ़ैन बॉक्स डालना, कंड्यूट कंसील्ड लाइट होती है वो डालना, तो सब कुछ आपको डिज़ाइन के हिसाब से सब जो पाइपें होती हैं सब डलवा लेनी है। कभी भी जो बिजली की पाइप आपको इस्तेमाल करनी है वो हैवी ड्यूटी की जो पाइप होती है, हैवी क्वालिटी की, वो इस्तेमाल करनी है। चाहे आप पॉलीकैब का ले लें, फिनोलेक्स का ले लें, कोई भी अच्छे ब्रांड का पाइप लें, कम से कम एक इंच पच्चीस एम एम मोटा और दो एम एम थिकनेस का होना चाहिए, उससे कम का पाइप आपको नहीं देना है। जो फ़ैन बॉक्स देना है, फ़ैन बॉक्स भी काफ़ी हैवी होनी चाहिए और उसका जो फ़ैन बॉक्स की ऊंचाई आप लेंगे दो से ढाई इंच का रखें, उससे ज़्यादा ऊंचा आप ना लें, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और जो पाइप आप इलेक्ट्रिक पाइप जो लगाते हैं, जो उसमें डालते हैं उसमें अपने छत में, तो उसको प्रॉपर देखें, जहाँ भी जॉइंट है अच्छे से टेपिंग किया गया है कि नहीं। जो फ़ैन बॉक्स है उसके नीचे जो हम पे न्यूज़ पेपर रखते हैं या कार्टून रखते हैं, तो क्या वो गत्ते वगैरह यूज करते हैं, तो क्या उसके नीचे प्रॉपर अच्छे से रखा हुआ है कि नहीं। और जो भी हमारा बिजली का जो पाइप हम ले जाते हैं जहाँ मेन लाइन में अपना उतारते हैं, तो बहुत जगह देखा जाता है क्या कि बहुत सारा पाइप एक साथ एकदम सटा सटा कर यानी चिपका के या डाल दिया जाता है। तो उसमें होता क्या है कि एक पाइप से दूसरे पाइप के बीच में जगह नहीं रहता है हमारा मसाला जाने के लिए, रोड़ी जाने के लिए, तो वहाँ पे क्या है कि छत आपका कमज़ोर हो सकता है, छत में वहाँ गैप बन जाएगा। इसलिए आप जितना भी पाइप उतारें तो कम से कम पाइप के बीच में एक एक दो दो इंच का गैप ज़रूर रखें, जिससे कि उसके बीच में मसाला चला जाए, तब जाके आपका छत मजबूत होगा। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है छत बनाने के टाइम में आपको ध्यान रखने के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होता है हमारा कवर ब्लॉक। तो कवर ब्लॉक देखिए ज़्यादा नहीं, एक रुपये पर पीस का मिलता है। एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का कंक्रीट जो हम अपने छत की ढलाई के लिए मसाला यूज करते हैं उसी ग्रेड का बनाया जाता है, इसलिए बहुत मजबूत होता है। आपको कवर ब्लॉक लगा, लेना है। आपका जो बीम के साइड में, बीम के नीचे और जितना भी हमारा छत पे सरिया बंधा है हर तीन तीन फीट के दूरी पे आप कवर ब्लॉक बीस एम एम का ले लें या फिर पच्चीस एम एम का ले लें, वो आप लगाएं। इससे क्या है कि जो रोड़ी होता है, हमारा जो मसाला होता है वो सरिया के नीचे तक जाता है आसानी से। तो फिर आपको नीचे से जो छत में कई जगह देखा जाता है क्या कि वहाँ पे सरिया दिखाई दे रहा है, रड दिखाई दे रहा है, वो जंग लग, लग, लगने लगता है, हवा और पानी के कांटेक्ट में आता है तो इस इस वजह से पूरा छत कमज़ोर होने लगता है। तो सिर्फ कवर ब्लॉक लगाने से ये सब चीज़ वहाँ पे नहीं देखने को मिलता है और हमारा छत भी काफ़ी मजबूत होता है। बहुत जगह साइड पे देखा जाता है क्या कि लोग ईंट इस्तेमाल कर लेते हैं या जो गिट्टी होती है जो साइड पे अवेलेबल होती है वो लोग लगा लेते हैं। जब वाइब्रेटर चलता है तो गिट्टी वहाँ से निकल सकता है, ईंट जो होती है पानी से वो गलने लगता है। तो जो काम आपका कवर ब्लॉक करता है वो चीज़ आपका ईंट और गिट्टी नहीं करती है। इसलिए आप पाँच सौ रुपये खर्चा करेंगे, अगर एक हज़ार स्क्वायर फीट का छत है तो सिर्फ पाँच सौ पीस आपका कवर ब्लॉक लगने वाला है, उससे आपका छत काफ़ी मजबूत हो जाएगा। और नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है वो होती है कि जैसे देखा जाता है क्या कि ढलाई के टाइम में जैसे हमारे साइड साइड में जितनी भी बीम होती है वहाँ पे क्या है कि साइडें लगाई जाती हैं, यानी प्लाई के टुकड़े लगा के अब बीम को कवर किया जाता है ताकि उसमें मसाला डाला जाए तो बाहर ना गिरे। तो क्या होता है कि लकड़ी या फिर ईंट का टुकड़े हो गए या या कुछ भी हो गया, लोग उसी पे काट कूट के अपने जो छत होता है उसी पे छोड़ देते हैं। बहुत सारा गंदगी कहीं पे प्लास्ट पाइप के जो बिजली के पाइप के टुकड़े होते हैं वो पड़े होते हैं, टेप पड़े होते हैं, कहीं पे गत्ते पड़े होते हैं, कहीं पे ईंट के टुकड़े पड़े होते हैं, गिट्टी पड़ी होती है, लोग वैसे ही ढाल देते हैं। जबकि ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है, प्रॉपर आपको पूरे छत की सफाई करवानी है, एक पाइप का टुकड़ा है वो फेंकना है। ज़्यादातर जो जब हम सरिया अपना बांधते हैं तो कील होती है, कील वहाँ पे बहुत सारा गिरा गिरा हुआ रहता है, जो बाइंडिंग वायर रहता है, तार रहता है, वो बहुत सारा गिरा हुआ रहता है, लकड़ी के छोटे छोटे जो प्लाई के टुकड़े हैं वो गिरे हुए रहते हैं। तो सब कुछ आपको वहाँ पे साफ़ सफाई करनी है, फेंक देनी है और उसके बाद वहाँ पे छत की ढलाई का काम शुरू करवाना है। तो इस तरीके से आपके छत में किसी तरीके का क्रैक देखने को नहीं मिलेगा, एकदम छत आपका नीचे से बिल्कुल फ्रेश निकलेगा और उसमें किसी तरीके का कोई गैप नहीं बनेगा। तो आगे चल के उसमें से आपका पानी टपकने का चांस नहीं रहेगा छत में। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखनी है कब, छत की ढलाई से पहले। अगला जो मेरा वीडियो आएगा उसमें मैं बताऊंगा कि छत की ढलाई के टाइम में आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, कुछ इंपॉर्टेंट बातें। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जैसे ही मैं वो वीडियो डालूँ तो सबसे पहले आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।